आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Honda CB 125F के बारे में। भाई ये गाड़ी इंडिया में काफ़ी लंबे समय से कमिंग सून में चल रही है। तो फाइनली जो है भाई Honda की जो CB है ना 125F, ये गाड़ी अब इंडिया में लॉन्च की जाएगी। वो टाइम आ चुका है, Honda वालों को दिमाग भी आ चुका है कि इंडिया में CB 125F को अब लॉन्च कर देना चाहिए। अगर भाई आप लोग इस गाड़ी से भाई जुड़ी हर एक बात जानना चाहते हो भाई आप लोग वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। और भाई अभी के अभी वीडियो को कर दो लाइक, साथ ही भाई जो चैनल है सब्सक्राइब कर लो। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो को। बात करते हैं गाड़ी का इंजन। तो भाई जो इंजन है वो आपको 124.58 सीसी का देखने को मिल जाएगा। इंजन जो है भाई आपको एयर कूल्ड सिस्टम के साथ मिलेगा, एफआई के साथ ये गाड़ी लॉन्च की जाएगी। साथ ही भाई गाड़ी में आपको kick start, self start, silent start, ये सारी चीज़ें आपको कंपनी प्रोवाइड करा देगी। गाड़ी में जो है भाई आपको सिंगल स्पार्क प्लग ही देखने को मिल जाएगा। गाड़ी का भाई जो चैम्बर है ना आर्मेचर साइड का, वो आपको प्लास्टिक का मिलेगा, जो कि वो मुझे थोड़ी सी कमी लगता है। लेकिन भाई Honda का इंजन है, आपका ट्रस्ट होगा इस इंजन पे। लेकिन भाई मैं क्लियरली बता दे रहा हूँ कि भाई Honda के इंजन पर मेरा बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। मुझे बिल्कुल भी Honda के इंजन पे पसंद आते ही नहीं है भाई, ना पावर होती है ना फीचर्स होते हैं भाई गाड़ी में। आपकी भाई मर्जी है, बाकी आप लोग वीडियो को ज़रूर देखना। गाड़ी में जो है भाई आपको मिल जाएगा फुली एलईडी का हेडलाइट, एलईडी के टेल लाइट, और भाई जो इंडिकेटर्स है ना वो आपको कंपनी हेलोजन का ही प्रोवाइड करा देगी। इसकी भाई जो सीट है ना वो आपको सिंगल पीस में मिलेगी। गाड़ी के जो ग्रैब रेल हैं वो आपको मिल जाएंगे स्प्लिट के। आगे भाई आपको मिलेगा सस्पेंशन टेलीस्कोपिक के, भाई आगे आपको डिस्क ब्रेक भी देखने को मिल जाएगी, जो कि भाई 282 mm के आसपास तक का आपको देखने को मिलेगी। पीछे आपको भाई इंडिया में हो सकता है कि इस गाड़ी में जो है कंपनी प्रोवाइड करा दे मोनोशॉक, अदरवाइज भाई ट्विन शॉक एब्जॉर्बर आएगा, फिर भी सेल फिगर अच्छी खासी निकल कर आएगी। बाकी यार भाई पीछे आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिल जाएगा। और रही बात भाई ABS की, तो वो आपको सिंगल चैनल ABS मिल सकता है। फर्स्ट इन सेगमेंट कंपनी बोल बोल कर बेचने की कोशिश करेगी। आगे भाई आपको मिलेगा काफ़ी अच्छा सा वाइजर, जो कि भाई आपको डुअल टोन में मिलेगा। भाई जो विंग शील्ड है वो आपको ब्लैक कलर की मिलेगी, बॉडी कलर आपको सेम मिलेंगे वाइजर पे कुछ। बाकी यार भाई टैंक पे आपको टैंक फ्लैप मिलेगा, जिसपे कि आपको इंडिया में Honda का 3D में लोगो मिल जाएगा। साइड के भाई जो पैनल्स है ना वहाँ पे आपको 125F की ब्रांडिंग वगैरह देखने को मिल जाएगी। गाड़ी में जो है भाई आपको बिल्कुल ही नए कलर्स और बिल्कुल ही नए ग्राफिक्स कंपनी लॉन्च करके देगी। भाई जो वेरिएंट्स आपको इंडिया में मिलेंगे ना भाई वो थोड़े से डिफरेंट होंगे जो आपको वीडियो में दिखाए जा रहे हैं।
कलर ग्राफिक्स अपडेट हो सकते हैं। बाकी यार भाई गाड़ी में आपको मिलेगा साइड माउंटेड एग्जॉस्ट, जो कि आपको काफ़ी लाइट साउंड प्रोवाइड करा देगा भाई। ये गाड़ी काफ़ी लाइट वेट मशीन रहने वाली है। माइलेज जो है भाई आपको लगभग ये गाड़ी पैंसठ के आसपास का दे देगी। स्पीड भाई आपको हंड्रेड के आसपास तक का तो आराम से अचीव करा ही देगी। गाड़ी में आपको भाई मिल जाएगा single stand, dual stand, side stand, engine cut off switch और भाई ये इंजन ई ट्वेंटी फ्यूल को सपोर्ट करेगा। लेकिन भाई इसमें जो है आपको पेट्रोल को ऑन ऑफ करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। लेकिन भाई जो एफ आई है ना वो सिर्फ तभी ऑन होगा जब आप गाड़ी का पेट्रोल नॉब ऑन कर दोगे भाई। पेट्रोल नॉब बंद होने पर एफ आई ऑन नहीं होगा। बाकी यार भाई गाड़ी में आपको किल स्विच वगैरह कंपनी दे सकती है, लेकिन कंफर्म नहीं है भाई। आगे जो आपको टायर मिलेगा ना वो आपको मिलेगा लगभग 18 इंच का, जो कि भाई कंफर्म है। आगे जो भाई प्रोफाइल है ना टायर की वो आपको 80 से 90 सेक्शन के बीच में देखने को मिल जाएगा भाई। पीछे आपको टायर 100 सेक्शन के बीच में देखने को मिलेगा। और Honda की भाई जो C B one twenty five F है ना ये गाड़ी लॉन्च हो जाएगी आने वाले चार से छः महीने के बीच में। बाकी भाई जो प्राइस है ना गाड़ी का ऑन रोड वो जाएगा लगभग एक लाख आठ हज़ार रुपये के आसपास तक का भाई। दो वेरिएंट लॉन्च किए जाएंगे, सिंगल डिस्क और नॉन डिस्क। तो भाई आप लोग चाहो तो आने वाली नई Honda C B one twenty five F का इंडिया में वेट कर सकते हो। तो भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।